हेलो फ्रेंट्स स्वागत है आप सभी का आज की इस वीडियो में और इस वीडियो में हम बात करेंगे ड्राफ्ट कंट्रोल और ड्च कंट्रोल मेकैनिजम की तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि इसकी जुरूत हमें क्यों पढ़ती हैं क्योंकि जब हम pluffing कर रहे होते हैं तो हमें soil को ज्यादा penetrate नहीं करना होता है क्योंकि अगर हम soil को ज्यादा penetrate कर देंगे तो जो seed है वो ज्यादा अंदर चला जाएगा और वो grow नहीं कर पाएगी इसके अलावा अगर depth control में अगर हमने depth जो है कम कर दिया तो seed उपर रह जाएगा और वो भी problem create करेगा क्योंकि उसको पक्षी लेके उड़ सकते हैं उसको खा सकते हैं और इसके अलावा जो plaf होते हैं वो काफे heavy भी होते हैं तो उनका अपना weight होने के कारण भी वो ज्यादा penetrate कर सकते हैं तो SME बहुत important हो जाता है कि हम उसके depth को control करें और अगर हमने ऐसा नहीं किया तो ज्यादा penetrate होने के कारण वो उस पे ज्यादा strain पड़ेगा और वो किसी point से band हो सकता है या तूट भी सकता है तो चलिए अब हम देखते हैं कि draft control और depth control mechanism कैसे काम करता है तो जब भी driver control lever को आगे की तरफ पूश करेगा तो इसका link होता है इस road से और ये road जो है ये fixed होगा cam follower से तो ये cam follower जब भी आगे की तरफ move करेगा इस control lever को आगे move कराने से तो ये एक third जो ये valve road है इसको ये आगे की तरफ पूश करेगा जब valve road आगे की तरफ पूश होगा तो ये valve को open कर देता है तो जो एक passage हमारे पास है valve open होने से वो खुल जाएगा और इसके कारण ये fluid hydraulic cylinder के chamber में आ जाएगा और जब ये fluid hydraulic cylinder में आता है तो ये thrust create करता है piston पे इस piston से जो rod जुड़ी होई है वो shaft arm को जाती है तो जब भी ये force apply करेगा shaft arm पे तो ये एक पूरा एक fixed part है जिसमें ये shaft arm है shaft arm के आगे push होने से ये rocker shaft rotate करेगा clockwise और rocker shaft के clockwise rotate होने से ये lift arm इस rod को lift करेगा तो जब ये rod lift हो जाती है तो इसके बाद हमारा जो fluff है ये इससे जुड़ा होता है जिसके कारण ये fluff उपर की तरफ lift हो जाता है तो ये simple mechanism था कैसे depth control mechanism और draft control mechanism काम करता है so next video में हम बात करेंगे कि ये automatically कैसे होता है so thanks for watching